हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारी इस वीडियो में। आज से हम जो है Current Affairs की एनालिटिकल वीडियो बनाने जा रहे हैं, यानी कि इसमें जो भी हम मुद्दे देंगे उनमें जो है हम ज़्यादातर डीपली डिस्कस करेंगे उनको। तो उन मुद्दों को डीपली डिस्कस करने का हमारा केवल एक ही एम है कि परीक्षा की दृष्टि से एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन कैसा भी आए, कहीं से भी आए, तो उसे हम लोग कर सकें। क्योंकि आप देख रहे हैं कि वैश्विक और भारतीय जो परिदृश्य है वो लगातार बदलता जा रहा है और उस संबंध में जो प्रश्नों की जो प्रकृति भी है वो काफ़ी डीपली होती जा रही है। तो केवल हमें खाली हेडिंग भर पढ़ लेने से फ़ायदा नहीं होने वाला है जब तक कि हम उसके बारे में पूर्णतः पूरी जानकारी नहीं रखते हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करेंगे हम अपना। तो देखिए यहाँ पर पहला जो हमारा टॉपिक है वो है कार्तिकेय दीपक। क्या है ये कार्तिकेय दीपक, इस संबंध में पहले विशेष जानकारी लेनी है हमें। तो यह क्या है, तमिलनाडु का त्यौहार है ये कार्तिकेय दीपक। दीपक से आप थोड़ा लगा सकते हैं अंदाज़ा कि ये त्यौहार है। तो कार्तिकेय दीपक क्या है, एक तमिलनाडु त्यौहार है और यह तमिलनाडु के साथ साथ केरल और श्रीलंका के जो तमिल हैं वो भी इसे मनाते हैं। अब यहाँ पर एक बात यह है कि पूरी लंका में इसे नहीं मनाया जाता, याद रखना, केवल कौन, श्रीलंका में जो तमिल लोग हैं वो इसे जो है सेलिब्रेट करते हैं। और इसमें क्या है, शिव की आराधना की जाती है। तो कार्तिकेय दीपक में किसकी आराधना की जाती है, शिव की। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि शिव की आराधना आराधना किस त्यौहार में की जाती है। तो देखो शिवरात्रि नहीं टॉपिक होगा वहाँ पर, क्योंकि शिवरात्रि में तो कोई भी कर सकता है। तो ये कार्तिकेय दीपक दिया जाएगा। ये विगत एक साल से लगातार जो है न्यूज़पेपर में वगैरह में आया आता रहा है। तो यहाँ पर कला और संस्कृति के ऐसे टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे जो पिछले एक डेढ़ साल से जो है हमारी सुर्खियों में रहे हैं, खबरों में रहे हैं। और अब ट्रेंड भी कुछ ऐसा ही है, जो सुर्खियों में है, जो खबरों में है, वही ज़्यादातर हमारे एग्ज़ाम में आता है। तो कला और संस्कृति का अब रटा रटाया हिस्सा हमें नहीं पढ़ के जाना है कि केवल वही जो हमें पहले पढ़ रखा है, शास्त्रीय नृत्य वगैरह वो आ सकते हैं, नहीं, उससे हट के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये भी देख सकते हैं। तो शिव की आराधना इसमें करते हैं। अब इसके संबंध में थोड़ा मैं बता दूं कि हुआ यूँ था कि ब्रह्मा और विष्णु इन दोनों में आपस में लड़ाई चल रही थी कि वो कहते थे कि हम बड़े हैं, वो कहते थे हम बड़े हैं। तभी इन दोनों के बीच से जो है एक अग्निपुंज जो है, प्रकाश पुंज कहिए अग्निपुंज, वो इनके बीच से निकला और चला गया। उसमें से आवाज़ आई कि तुम दोनों जो है इसका पता लगाओ कि यह अग्नि जो है कहाँ से आई है, तो इस अग्निपुंज के बारे में पता लगाओ। और तब उन्होंने कहा कि मैं हूँ महाशिव महाकाल और मैं ही सबसे बड़ा हूँ। तो इस संबंध में जो है यहाँ पर शिव की आराधना की जाती है, ठीक है। तो कब की हो रही थी ये, जब ब्रह्मा और विष्णु आपस में लड़ रहे थे। तो वहाँ से फिर ये जो है त्यौहार आया कार्तिकेय दीपक। तो इस फेस्टिवल को तमिलनाडु में बहुत मनाते हैं। तो एक क्वेश्चन तो ये बन सकता है कि कार्तिकेय दीपक कहाँ मनाते हैं, तो कहाँ मनाते हैं, तो वही तमिलनाडु में मनाते हैं, ठीक है। कार्तिकेय दीपक में करते क्या हैं, तो शिव की आराधना करते हैं, ठीक। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो। इसके बाद देखिए हमारा जो है अगला है वो है सौरा उड़ीसा।
अब यहाँ पे देखो क्या होता है, सौरा, पहली बात तो ये है कि सौरा पूछ सकते हैं कि ये है क्या, तो ये उड़ीसा से संबंधित है। मिलान करने के लिए क्वेश्चन आ सकता है, तो वहाँ पर जब मैचिंग वाला आएगा तो वहाँ पर हम सौरा उड़ीसा रखेंगे। ये है क्या, ये एक प्रकार की पेंटिंग है जो उड़ीसा के जो जनजाति समूह है वहाँ पर लानिया सौरा, जिसका नाम क्या है, लानिया सौरा, ये यहाँ का देखो याद रखना क्या है, उड़ीसा। उड़ीसा में एक जनजाति समूह है जिसका नाम क्या है, लानिया सौरा, और वो पहले उनमें जो है इस टाइप की पेंटिंग्स बनाई जाती थी शुरुआती दौर में। इस पेंटिंग्स में वो जो है पत्थरों से रंग निकालते थे या आपके जो फूलों से रंग निकालते थे, पत्तियों से रंग निकालते थे, उसका प्रयोग करते थे और फिर इस प्रकार की जो है ये पेंटिंग्स बनाते थे, जिन्हें हम लोगों ने इस जनजाति के नाम से ही सौरा पेंटिंग्स कहा है, ठीक है। और इसे बनाने वाले कौन है, उसे बोलते हैं इदित मर, ठीक है, इदितल मर, ये आप याद रखेंगे हमेशा। तो सौरा पेंटिंग को बनाने वाले क्या कहते हैं, इदितल मर। इसका संबंध कहाँ से है, उड़ीसा से है, ठीक है। उड़ीसा में किससे, लानिया सौरा जनजाति से, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो इन चीज़ों को याद रखते चलिए। इसके बाद देखो हमारा अगला जो टॉपिक है, अब देखो उत्सव ही लगा के चल रहा हूँ, ये भारतीय कला संस्कृति वाले पार्ट के हैं और ये सारे सारे फेस्टिवल्स हैं और लेटेस्ट हैं जिनके बारे में अभी तक हमने शायद किताबों में नहीं पढ़ा या पढ़ने को मिलेगा क्योंकि ये सुर्खियों में आए हुए हैं, उनको यहाँ पर लेके चल रहे हैं हम लोग, ठीक। तो थोड़ा आप इसको नोट करते जाइए साथ साथ में, और परीक्षा की दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगला हमारा उत्सव कौन सा है, भीमली उत्सव, ठीक है। क्या नाम है इसका, भीमली उत्सव। आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम जिले के भीमुनीपत्तनम में, ठीक है, नाम क्या है उस जगह का, नाम है भीमुनीपत्तनम। सी पत्तनम से समझ में आ सकता है कि ये बिल्कुल समुद्र के किनारे का मामला है, वहाँ पे इस उत्सव को मनाया जाता है। और यहाँ पे होता क्या है, इसमें जो है बैलगाड़ी का आयोजन किया जाता है। हालांकि इस उत्सव में जो है राज्य सरकार का भी काफ़ी बड़ा इनपुट रहता है, ये देखने को मिला है। तो बैलगाड़ी का जो आयोजन है, बैलगाड़ी दौड़ का, वो किसका प्रमुख अंश है, वो है भीमली उत्सव का। और ये कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश। तो ये भी हो सकता है कि यहाँ पे दे देंगे भीमली उत्सव और फिर दे देंगे आंध्र प्रदेश, तो आपको जो है मैचिंग में करना पड़ सकता है। या ऐसा हो सकता है जैसे कार्तिकेय दीपक लिख के दे देंगे और उसके बाद यहाँ पे देंगे भीमली उत्सव, फिर पूछ सकते हैं कि शिव की आराधना किसमें की जाती है और बैलगाड़ी दौड़ का आयोजन किसमें की जाती है। तो हमें पता है कार्तिकेय दीप में शिव की आराधना की जाती है और जो भीमली उत्सव है उसमें जो है बैलगाड़ी दौड़ का आयोजन। तो इस तरीके से मैचिंग वाले क्वेश्चन भी बनने की संभावना है। हालांकि इस प्रकार के जो प्रश्न है वो यूपीएससी और यूपीपीसीएससी में ज़्यादा बनते हैं, फिर भी भाई देख जाइए ताकि तैयार रहे, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा अगला जो टॉपिक है वो है हमारी अजंता गुफाएं। अजंता गुफाओं से संबंधित प्रश्न तो हमेशा किसी न किसी परीक्षा में आते रहते हैं, पर यहाँ थोड़ा समझने वाली बात है कि यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न की जो प्रकृति है वह हमारी बदली हुई है, वो देखेंगे। और ये जो प्रश्न बनाया जा रहा है, ये स्लाइड है, वह लेटेस्ट जो है न्यूज़ पर आधारित है, क्योंकि मैं पहले ही कह चुका हूँ कि ये जो स्लाइड जो वीडियो है, ये सीरीज़ जो है वो हमारी समसामयिक मुद्दों के गहन विश्लेषण पर आधारित है, ठीक है। तो देखो अजंता गुफाएं, शुरुआत में इसका इंट्रो देखते हैं। तो क्या है कि ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में है। कहाँ पे है? औरंगाबाद ज़िले। अगर राज्य की बात करें तो कौन सा है? वो है महाराष्ट्र, ठीक, वहाँ पर ये गुफाएँ हैं।
अब यहाँ पर समस्या ये है कि काफ़ी समय से यहाँ पर जो टूरिस्ट हैं, यात्री हैं, वो बहुत कम आ रहे हैं देखने के लिए। तो उसकी बहुत बड़ी वजह है वो क्या है, ख़राब सड़कों को। वहाँ पे क्या है, सड़कें ख़राब हैं, जिस वजह से कम से कम यात्री वहाँ पहुँच रहे हैं। तो ये ठीक है कि ये आपको ध्यान रखना है कि अजंता गुफाओं में आजकल यात्री कम क्यों आ रहे हैं, तो वो है वहाँ पर ख़राब सड़कें। यहाँ कुछ समय से यात्रियों का आना जाना कम हो गया है, जिसका कारण ख़राब सड़कों को बताया जा रहा है, ठीक है। और अब इनको बनी कैसी हैं तो बताते हैं कि एक ही चट्टान को काट के बनाई गई हैं। तो चट्टानों को काट करके इनको बनाया गया है, किन्हें, अजंता गुफाओं को, और ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि 1983, कब, उन्नीस सौ तिरासी में जो है यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इन्हें शामिल कर लिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या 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 इंपॉर्टेंट है जो हमें यहाँ पे नोट करना है। तो पहला तो ये है कि ये पूछ सकते हैं कि कहाँ, ये कहाँ पड़ती हैं हमारी, तो ये हमारी पड़ती हैं महाराष्ट्र में, ठीक। दूसरा ये कि इनका संबंध किससे है, तो इनका संबंध है हमारा किससे, बौद्ध धर्म से। उसके बाद पूछेंगे कि यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इन्हें कब शामिल किया गया था, तो वो शामिल किया गया था इन्हें कब, 1983 में, ठीक। और अगर ये पूछ लें कि यहाँ पर आज का यात्री कम क्यों आ रहे हैं, तो वो है ख़राब सड़कों के कारण, ठीक है। तो ये रखना, इसका नाम पूछ सकते हैं, विश्व विरासत स्थल सूची है यूनेस्को की, जिसमें ऐसी जगह दी गई है, शामिल किया गया है। तो ये लेटेस्ट बदला हुआ प्रारूप है, शायद क्वेश्चन यहाँ से ऐसा पूछ सकते हैं, तो मैंने ऐसे अपनी स्लाइड में शामिल कर लिया। इसके बाद देखिए चलो अगला है हमारा संगोला गांव। अब इस संबंध में देखो क्या है, संगोला गांव। अगर हम बात करें प्रदेश की तो कौन सा है, ये महाराष्ट्र जो है राज्य के अकोला ज़िले के एक संगोला गांव है, वहाँ से ली गई स्लाइड है। इसमें होता क्या है, इसकी जो विशेषता वो ये है कि दशहरा के दिन जो रावण की पूजा है वहाँ एक विद्वान के रूप में की जाती है। वैसे तो हमें पता है कि जो है दशहरा के दिन हमेशा होता क्या है, रावण का वध दिखाते हैं हम लोग, भगवान राम रावण को मार देते हैं। पर यहाँ पर जो यूनिक चीज़ है वो ये है कि इस जगह पर कौन से संगोला गाँव में रावण की पूजा की जाती है। कैसे, एक विद्वान के रूप में। ये तो पता ही है हमें कि रावण एक काफ़ी विद्वान जो है व्यक्ति रहा है, लेकिन पूरे देश में तो उसका वध दिखाया जाता है दशहरा के दिन, भगवान राम रावण को मार देते हैं, यानी कि असत्य पर सत्य की विजय दिखाई जाती है। पर यहाँ पर यह एक थोड़ी यूनिक जगह है जहाँ पर उसकी पूजा की जाती है। तो ये तो पता था कि महाराष्ट्र में रावण की पूजा की जाती है, सुना भी होगा आप लोगों ने, लेकिन अब यहाँ पे ये और लोग किस जगह पर, तो महाराष्ट्र राज्य के अकोला जिले के संगोला गाँव में, ठीक है। तो ये थोड़ा रहना अकोला संगोला, यहाँ से इस तरीके से हम याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर नोट कर लीजिए आप लोग। इसके बाद देखिए अगला जो है हमारी स्लाइड में आता है वो क्या है, हालदा त्यौहार। मोस्टली यहाँ पर मैंने फेस्टिवल ही सबमिट किए हैं, तो वही हम यहाँ पे देखेंगे। चलिए यहाँ पर देखते हैं तो ये क्या है, हिमाचल प्रदेश। हालदा त्यौहार का संबंध कहाँ से है, हिमाचल प्रदेश से। हिमाचल प्रदेश में कहाँ, लाहौल जो स्पीति है उस जगह पर जो है इसको सेलिब्रेट किया जाता है।
करते क्या हैं, वहाँ पर जो स्थानीय जनजाति है वह इस त्यौहार को मनाती है और इस जनजाति को इस त्यौहार के नाम से ज़्यादातर हम हालदा नाम से ही जानते हैं, ठीक है। और ये करते क्या हैं, ये जो है लाइट, इस त्यौहार को क्या बोलते हैं, प्रकाश का त्यौहार, क्योंकि ये अपने हाथों में लकड़ी लेकर के उसमें जो है मसाला लगा के आग जला करके फिर जो है नृत्य करते हैं, गोल गोल घूम कर या लाइनों में खड़े करके एक साथ चलते हैं, इस तरीके से ये इस त्यौहार मनाते हैं। तो इसे लाइट फेस्टिवल भी कहा जाता है। तो अगर लाइट फेस्टिवल आए और हालदा आए तो आप दीपावली को ना सोचें, बल्कि क्या आप जो है टिक करें हालदा का संबंध किससे है, हमारे लाइट फेस्टिवल से। और ये कहाँ पे मनाया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश में, ठीक। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल के सामने आएगी वो हमारी ये है कि इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग लाइट फेस्टिवल। और ये है कहाँ, हिमाचल प्रदेश में, और वहाँ पर जो है हालदा त्यौहार वहाँ की जनजाति द्वारा मनाया जाता है, ठीक। तो यहाँ से इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे तो आप तैयार कर लीजिए। अगली स्लाइड में देखो देखते हैं क्या है, मुकना कांगजेई, ठीक। क्या दिया गया है, मुकना कांगजेई। तो ये देखो क्या है, ये मणिपुर से संबंधित है, मुकना कांगजेई। मैं फिर कह रहा हूँ उत्सव और उनकी राज्य, इनको नोट करते जाइए इस तरीके से। जब आप नोट करें, बनाएं अपना नोट्स, तो वहाँ पर उत्सव और उनके राज्यों को साथ में आमने सामने लिखें ताकि आपको मिलान करने में दिक्कत ना हो, क्योंकि मैचिंग में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखो मुकना कांगजेई कहाँ है, इसका संबंध मणिपुर राज्य से है। यहाँ पर क्या है, ये है क्या, ये भाई कुश्ती है, जिसे क्या शास्त्रीय कुश्ती कहा जाता है, ठीक। इसमें कुश्ती और हॉकी का मिश्रण होता है। अब होता क्या है कि मणिपुरी में जो है उस लैंग्वेज में जो कुश्ती है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं मुकना। और हॉकी जैसे खेल को वो क्या बोलते हैं, कांग जेई। तो चूंकि है क्या कि इसमें कुश्ती भी है और हॉकी भी है, तो ये कुश्ती और हॉकी का क्या है, मिश्रण है, लिहाजा इसे नाम दे दिया मुकना कांगजेई, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिए। उसके बाद हमारा जलालपुर गांव देखने को मिलेगा, इसका संबंध कहाँ से है, उड़ीसा से। ये भी देखो एक मैचिंग का हमारा क्वेश्चन बन गया यहाँ से, जलालपुर उड़ीसा, ठीक। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ खुदाई हुई थी, तो खुदाई किसने कराई, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने जो है इसकी खुदाई कराई, ठीक है। और इस खुदाई में क्या हुआ, जलालपुर गांव में जब खुदाई हुई तो यहाँ पर उन्हें कुछ अनाज के वो मिले हैं एविडेंस, और वहाँ पे कुछ शिल्प आकृति मिली हुई हैं। शिल्प शिल्प आकृति में क्या है, टेरिकोटा की बनी हुई बैल की मूर्ति मिली है, ठीक है, बैल की मूर्ति बनी है टेरिकोटा की बनी हुई। अब टेरिकोटा क्या होता है, तो टेरिकोटा का मतलब है मिट्टी से बने हुए बर्तन, घड़े या कुछ भी ऐसे मृदभांड जो मिट्टी से बनाए गए हों और बाद में उन्हें हम करते क्या है, आग में गर्म कर देते हैं, लगभग 2000 फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर उन्हें गर्म करते हैं, तो वो बन जाता है फिर टेरिकोटा, ठीक है। जैसे हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखने को मिली थी। अभी हाल फिलहाल में जो है गोरखपुर के जो टेरिकोटा का जो वर्क है उसे जीआई टैग दे दिया गया है। तो अभी इसकी बात जो हम नेक्स्ट स्लाइड लेके आएंगे उसमें हम बताएंगे कि जीआई टैग कैसे मिलता है और किन किन चीज़ों को दे सकते हैं, क्या इसके तरीके हैं, और जो गोरखपुर के जो आपके टेरिकोटा वाले काम को मिला है तो उस काम में ऐसा क्या देखा गया जो उसे जीआई टैग दिया गया, तो उस संबंध में भी हम बाद में जानेंगे अगली स्लाइड में। तो यहाँ पे देखते हैं कि जलालपुर गाँव में जब उड़ीसा बड़े स्थान पे जो है जब हुई खुदाई, तो वहाँ पर एक संस्कृति निकली जिसकी जो समय अवधि है वो क्या छत्तीस सौ वर्ष पुरानी बताई गई है ताम्र पाषाणिक संस्कृति के बारे में। और यहाँ पर सबसे पहले प्रकृति पूजा के प्रमाण देखने को मिलते हैं, सूर्य की उपासना के प्रमाण भी यहाँ देखने को मिलते हैं। तो अभी हाल फिलहाल का ये बिल्कुल लेटेस्ट हमारा क्वेश्चन बन गया है ये कि सूर्य की उपासना के प्रथम प्रमाण कहाँ मिले हैं, तो भैया वो मिले हैं हमारे कहाँ, जलालपुर उड़ीसा। प्रकृति पूजा के प्रमाण कहाँ मिले हैं, जलालपुर उड़ीसा। और ये सब है कैसी, ये थी हमारी ताम्र पाषाणिक संस्कृति। कैसी थी, ताम्र पाषाणिक संस्कृति। या अभी पूछ सकते हैं कि हाल फिलहाल में जो है किस स्थान से जो है बैल की एक टेरिकोटा मूर्ति प्राप्त हुई है, तो वो हमें कहाँ से मिली है, जलालपुर गांव। और यहाँ पर जो खुदाई है वो किसकी हुई सानिध्य में, तो वो हुई थी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सानिध्य में यहाँ पर खुदाई करी गई थी। बस ये उड़ीसा जलालपुर मैचिंग के हिसाब से बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए इसके बाद हमारी जो आप देखते हैं यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस मैंने शामिल किए हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं, ठीक। तो अजंता गुफाओं को कब विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया है, 1990, 1983 या 1993 या 1998? तो बताइए भाई कमेंट में लिखते भी जाइए आप लोग हमारे साथ में कब दिया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो 1983 है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हालांकि मैंने यहाँ पर जो है क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो मैचिंग में नहीं बनाया है, लेकिन आप नोट करके इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, ठीक। अगला देखिए क्या है, जलालपुर गांव में मिली 3600 वर्ष पुरानी संस्कृति किस राज्य से प्राप्त हुई है, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु या कोई नहीं। तो अभी अभी मैंने कहा था कि इसका संबंध किससे, जलालपुर का, इसका संबंध है हमारे उड़ीसा से। किससे है, उड़ीसा से। और ये क्या है, 3600 वर्ष पुरानी संस्कृति है, ताम्र पाषाणिक संस्कृति है। सबसे पहले प्रकृति पूजा के, सूर्य की उपासना के और अनाज के यहाँ पर वो मिले हैं एविडेंस के साथ साथ में हमें बैल की टेरिकोटा की मूर्ति भी मिली हुई है, ठीक। और ये खुदाई हुई किसकी हुई थी, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के सानिध्य में इसकी खुदाई करी गई थी। तो यहाँ से इतने सारे टॉपिक्स निकल के आते हैं, कोई भी क्वेश्चन कैसे पूछ सकते हैं आप कर सकते हैं, ठीक है। मैचिंग के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, उत्सव, उनके राज्य या उनके स्थान, साथ साथ में स्थान और उनके राज्य, इस प्रकार के प्रश्नों का पैटर्न बड़ा चलन में है, तो वैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए किस स्थान पर रावण को एक विद्वान के रूप में पूजा जाता है, विद्वान के रूप में मंगोला, संगोला, बिहार, उड़ीसा। तो वो कौन सा था, संगोला था, ठीक है। जिला कौन सा था, अकोला। प्रदेश कौन सा था, महाराष्ट्र। उसका एक गांव था, इसका नाम क्या है, संगोला, जहाँ पर रावण को दशहरा के दिन, कब, दशहरा के दिन एक विद्वान के रूप में पूजा जाता है, ठीक है। तो ये याद कर लीजिए आप। इसके बाद जो है हमारा अब अगला क्वेश्चन है, शिव की आराधना संबंधित है।
शिव की आराधना संबंधित है किस उत्सव से है? तो भाई यहाँ पर देखते हैं कौन कौन से उत्सव दिए गए हैं। एक भीमली है, एक कार्तिकेय है, एक नीर महल है, एक हालदा उत्सव है। तो यहाँ पर हम टिक करेंगे कौन सा? कार्तिकेय दीपक बताया था ना। दीपक से याद रखिए कि जब ब्रह्मा और विष्णु आपस में लड़ रहे थे तो उनके बीच एक अग्निपुंज निकला, जिसने आवाज़ दी कि मैं तुमसे बड़ा हूँ और मेरी उत्पत्ति को तुम लोग बताओ। तो अग्निपुंज, अग्नि कहाँ देखने को मिलती है हमें? दीपक में, ठीक। तो ऐसे मान के चलो ये कार्तिकेय दीपक का संबंध किससे है? शिव की आराधना से है। इसके बाद जो है अगला क्वेश्चन, जिसका मैंने ऑप्शन साथ नहीं रखे हैं, वो आपको भी बताना है कमेंट बॉक्स में। अजंता की गुफाओं का संबंध किस धर्म से है? तो भाई यहाँ पर जो है, यहाँ पूछा है किस धर्म विशेष से है, ठीक। तो उस धर्म का नाम बताइए कमेंट बॉक्स में फटाक से। मैं देखता हूँ कितने लोगों का सही है, कितने लोगों ने सही तरीके से स्लाइड पढ़ी है। और उम्मीद तो मेरी यही है कि आपको ये स्लाइड हमारी पसंद आई होगी। और साथ साथ में इसे नोट करते जाइए, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं इसके, नोट कर लीजिए अपने तरीके से, मैचिंग के टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं आप अपने हिसाब से, जैसे भी आप तैयार कर सकें, जो आपकी रणनीति याद करने की, उसको उस तरीके से याद करते जाइए। और अब मिलते हैं आपको अगली नई स्लाइड में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद आपका।